नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Bharatvarsh और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा। दुनिया में एक नए वेरिएंट ने दस्तक दे दी। कोरोना से तो हम लोग जूझ ही रहे हैं। उनतीस देश ऐसे हैं जहां पर इस नए वेरिएंट ने दस्तक दी है और भारत में भी अब ओमिक्रॉन के दो जो संक्रमित मरीज हैं वो मिल गए हैं कर्नाटक में। अब पंकज जी हमारे साथ हैं। पंकज जी, लगातार हम लोग ये चर्चा करते रहे हैं कोरोना को लेकर के। कोरोना को लेकर अब कितना मंथन हुआ, शोध अभी भी हो रहा है, वैक्सीन आ चुकी है, तमाम तरीके की वैक्सीन है, लेकिन इस तैयारी के बीच और इससे कश्मकश के बीच अब ये नया वेरिएंट, लेकिन सवाल ये कि इस नए वेरिएंट के लिए कितने तैयार हैं और, और तैयारी करें तो करें क्या? क्या फिर से घर में बैठ जाएं, जाके बंद हो जाएं? ये तैयारी है भारत की या विश्व की?
देखिए अनुप, इस बारे में दो पक्ष समझना बहुत जरूरी है कि ओमिक्रॉन के पक्ष में क्या है और विपक्ष में क्या है।
हाँ। हम्म।
पक्ष का मतलब यह है कि ओमिक्रॉन कितना घातक है।
हाँ।
तो आप ये जान लीजिए, जो पहला इंफॉर्मेशन WHO के थ्रू जो हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा है, वो ये कहा है कि पांच गुना ज्यादा घातक है।
हम्म। हाँ।
तो इसका मतलब साफ है कि इन्फेक्टिविटी की क्षमता, मतलब संक्रमण की क्षमता और वायरुलेंस, डैमेज करने की क्षमता पांच गुना ज्यादा है।
ठीक है। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो निश्चित तौर पर हमें ज्यादा अलर्ट रहने की जरूरत है, हम इसको कैजुअली नहीं ले सकते।
हाँ। ठीक है।
ये बात साफ हो गई।
हाँ।
लेकिन हम लोगों के पक्ष में क्या बात जाती है, भारत के पक्ष में क्या बात जाती है? भारत के पक्ष में ये बात जाती है कि उनचास फीसदी लोगों ने, 49% लोगों ने वैक्सीन का दो डोज ले लिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये हेल्थ मिनिस्ट्री का आंकड़ा है।
हम्म।
तो निश्चित तौर पर इतने परसेंटेज लोगों के शरीर में कवच पहले से ही तैयार है।
हाँ। हम्म।
वायरस जरूर डेडली हुआ है, लेकिन इतने फीसदी लोगों के शरीर में कवच पूरे तरीके से तैयार है।
हम्म। हाँ।
तो ये भारत के लिए एडवांटेज है।
हाँ।
साथ ही साथ 100 करोड़ से ऊपर का आंकड़ा है जो पहला डोज ले चुका है, तो ये भी एक तैयारी है।
हम्म।
इसलिए कई सारे जो एक्सपर्ट्स हैं, साइंटिस्ट हैं, वो ये जरूर कहते हैं कि भले ही संक्रामक हो, रीअकरेंस के चांसेस ज्यादा हो, ये हो सकता है, लेकिन ऑलरेडी जो लोगों में वैक्सीन आया है उससे बचाव होगा और जो इंटेंसिटी था डैमेज का दूसरी लहर में वो नहीं होगा।
हम्म। हाँ। हाँ। लेकिन हाँ। हाँ। लेकिन पंकज जी, चूंकि हमने एक फेज देखा है, कोरोना एक एक नई तरीके की बीमारी थी, घर में सब लोग कैद हो गए थे, धीरे धीरे निकलने शुरू हुए और उससे लड़ते हुए हम लोग वैक्सीनेशन तक पहुंचे हैं। लेकिन अब चूंकि जब ओमिक्रॉन की बात हो रही है तो इसको लेकर शोध भी हो रहा है अपने स्तर पर, पांच गुना ज्यादा ये घातक भी बताया जा रहा है। अब इसको लेकर तैयारी नए सिरे से क्या हो सकती है, या फिर जो अब तक हम कोरोना से सीखते आए हैं, एक उचित दूरी बनाकर रखनी है, सैनिटाइजेशन का प्रॉपर ख्याल रखना है और एक तरीके से जो घरों में बंद रहने की बात है, अब क्या उस दिशा में हम लोग आगे बढ़ेंगे? तैयारी का लेवल क्या होगा, या फिर इसकी वैक्सीनेशन की एक अलग तैयारी शुरू होगी, उसका इंतजार करना होगा?
देखिए, इसमें एक बात ये भी सामने आ रही है कि बूस्टर डोज देना पड़ेगा, क्योंकि ये बात भी सामने आई है कि जो हमने डबल डोज लिया है उससे जो इम्यूनिटी शरीर में बनता है वो कितने समय तक बनता है।
हम्म हाँ। हम्म
लेकिन लेकिन अभी तक भारत भारत सरकार की तरफ से कोई पुख्ता गाइडलाइन आया नहीं है और ये माना जा रहा है कि जो दोनों डोज लिया गया है वो काफ़ी है, वो इससे बचाव करेगा।
हम्म हम्म हम्म
पर चिंता की बात यह भी है कि पहले डेल्टा वेरिएंट में 18 म्यूटेशंस थे, जो रूप परिवर्तन 18 था, ये जो म्यूटेशन है 50 के करीब म्यूटेशन है।
ठीक है। हाँ। हम्म
तो ये 50 म्यूटेशन होने का मतलब ये ज़्यादा संक्रामक होगा, ज़्यादा डैमेज देगा, तो निश्चित तौर पर वैक्सीन को रिफॉर्मुलेट करने की भी ज़रूरत पड़ सकती है और इसलिए बूस्टर डोज लेने की भी जरूरत पड़ सकती है।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि अनूप, मैं आपको बता दूं कि विश्व की दो बड़ी कंपनी, अगर हम बायोटेक की बात करें, फाइजर एंड बायोटेक की बात करें और मॉडर्ना की बात करें, तो वो इसके ऊपर सोचना शुरू कर दिए।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अभी भी 100 से ज्यादा साइंटिस्ट इसके बारे में रिसर्च करने में लगे हुए हैं और ये कहा जा रहा है कि दो सप्ताह के बाद पुख्ता जानकारी इन तमाम चीजों को लेकर के सामने आ सकेगी।
हाँ। हाँ। बिल्कुल, ये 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 एक सकारात्मक बात इस बीच निकल कर ये सामने आई है। लेकिन फिर भी चूंकि उनतीस देश हैं और तकरीबन तीन सौ तिहत्तर जो मरीज हैं, दो भारत में भी आ गए हैं, तो इंटरनेशनल लेवल पर आप क्या अब तालाबंदी देख रहे हैं एक तरीके से, अगर हम शब्द का इस्तेमाल करें, क्या जो आवागमन है विदेश से उसमें कुछ अब तब्दीली आएंगी, कुछ कैंसिलेशन का दौर शुरू होगा फ्लाइट्स का, या फिर एक चूंकि आरटीपीसीआर बताया गया है वो अनिवार्य होना चाहिए, जो नेगेटिव भी हैं मरीज जो निकल रहे हैं उनको भी हफ्ते भर तक आइसोलेशन में रहना होगा, इससे बढ़कर अभी तैयारी की जरूरत है क्या भारत के लेवल पर?
देखिए, इंटरनेशनल फ्लाइट्स को लेकर के भारत सरकार पहले ही गंभीर दिखाई पड़ रही है, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म
अगर अगर मैं डॉक्टर तिरहान की बात करूं तो उन्होंने ये कह दिया है कि इसकी इन्फेक्टिविटी इतनी ज़्यादा है कि एक पेशेंट 18 से 20 लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है।
हम्म हाँ।
तो ये इसमें कोई शक नहीं कि इतने बड़े डॉक्टर जब ये आ, ये आंकड़ा पेश कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर ये संक्रामक ज़्यादा जरूर होगा।
हम्म
लेकिन वैक्सीन जो हमारे अंदर है वो हमें कवच का काम तो करेगा ही करेगा, लेकिन भारत सरकार ये बात जरूर कर रही है, तमाम स्टेट से बात हुई है, सर्विलांस बढ़ाने की बात हो रही है।
हम्म हम्म हाँ। हम्म
ये कहा जा रहा है कि विदेश से जो लोग आएंगे छियानवे घंटे के अंदर आ, उनकी जांच की जाएगी, उनके अंदर कौन सा स्ट्रेन है जीनोम सीक्वेंसिंग के द्वारा पता किया जाएगा।
हम्म हाँ। हाँ।
अब वो लैक लस्टर अप्रोच नहीं होगा।
हम्म।
गवर्नमेंट गवर्नमेंट मशीनरी ऑलरेडी अलर्ट पे है और राज्य सरकार को भी अलर्ट कर दिया गया।
बिल्कुल, वो स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा भी कि बहुत ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी एक तैयारी की बात तो होती है। लेकिन एक आखिरी सवाल पंकज जी, जो मानसिक तौर पर हम लोग तैयार हो रहे थे कि नहीं अब तो हमने एक जंग जीत ली है, हम बाजार खुले हुए देख रहे हैं, बच्चों को स्कूल जाते हुए देख रहे हैं, हालांकि दिल्ली सरकार को फटकार लगाई सुप्रीम कोर्ट ने, हम एक मानसिक तौर पर तैयार हो रहे थे कि अब सब कुछ ऑल इज वेल है, क्या उस पर भी चोट पहुंची है इस नए वेरिएंट से?
देखिए, कुछ हद तक तो चोट जरूर पहुंची है, लेकिन मानसिक रूप से पूरा देश का पूरा विश्व तैयार है।
हम्म।
मैं आपको बता दूं, अब छोटी छोटी जगहों पर भी जो छोटे छोटे हॉस्पिटल्स हैं उन्होंने ऑक्सीजन का प्रबंध कर लिया है, क्योंकि ये समझ में आने लगा है कि अगर इस तरह का समय आता है तो ऑक्सीजन की जरूरत किस तरह की पड़ेगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जो दूसरे वेव के दरमियान जिस तरह से सरकार पूरे तरीके से इन बातों से अनभिज्ञ थी, अब सरकार भी अलर्ट मोड पे दिखाई पड़ रही है, क्योंकि आप देखिए जैसे ही एक वेरिएंट सामने आया, डब्ल्यू एच ओ ने इसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न करार दिया और प्राइम मिनिस्टर लेवल की मीटिंग तक हो गई।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप समझ सकते हैं कि केंद्र सरकार से लेकर के राज्य सरकार तक <clears throat> इस नए वेरिएंट को लेकर के कितना सजग है, और जो पिछला हमारा एक्सपीरियंस है निश्चित तौर पर इस नए वेरिएंट से भी लड़ने में काफी मददगार साबित होगा।
हम्म। कितनी गंभीर है। हम्म। बिल्कुल, और चूंकि 100 करोड़ से ज़्यादा का 125 करोड़ का ये वैक्सीनेशन का चूंकि ये हम उसे टच कर रहे हैं, तो ऐसे में एक तैयारी भारत की भी अपने स्तर पर है, विश्व तैयारी कर ही रहा है, लेकिन इस नए वेरिएंट से बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, मानसिक तौर पर बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। चीज़ें सकारात्मक हो रही हैं कोरोना के बाद, और कोरोना से जूझते हुए अगर ये नया वेरिएंट आया तो इससे वही फॉर्मूला हमें पंकज जी अपनाना होगा कि सजग रहना होगा, तैयारी रखनी होगी, वैक्सीनेशन की जो डोज सभी को लग रही हैं, और इसके अलावा जो सैनिटाइजेशन की बात है या मास्क पहनने की बात है, सोशल डिस्टेंसिंग की बात है, इन तमाम बिंदुओं को हमें एक बार फिर से इस पर वापस लौटना होगा अगर हम लोग ये आप भूल चुके हैं या फिर इससे हमने दूरी बना ली है। बहुत बहुत शुक्रिया पंकज जी इस तमाम जानकारी के लिए आपका। यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए TV9 Bharatvarsh.